क्या आप भी सोच रहे हैं B.Ed करने की? तो B.Ed करते वक्त आपको दो तीन बातों का ध्यान रखना है, जिसमें सबसे पहली बात कि अगर आप B.Ed कर रहे हैं तो जो आप दो टीचिंग सब्जेक्ट चुनेंगे वो वही सब्जेक्ट हों जो आपने ग्रेजुएशन में तीन साल पढ़ रखे हों, क्योंकि आप सभी को पता है B.Ed के बाद अब आप टीजीटी और पीजीटी के लिए ही एलिजिबल होते हैं और वहाँ पर सब्जेक्ट बहुत मैटर करता है, क्योंकि आप टीजीटी पर्टिकुलर सब्जेक्ट जैसे टीजीटी हिंदी बन सकते हैं, टीजीटी इंग्लिश बन सकते हैं, टीजीटी एसएसटी बन सकते हैं। तो अगर आपका जो टीचिंग सब्जेक्ट है वो ग्रेजुएशन के साथ मैच नहीं करेगा तो फिर आगे चलकर आपको टीजीटी और पीजीटी में दिक्कत आ सकती है। साथ ही आप जिस भी कॉलेज से B.Ed कर रहे हो उसमें आपको ध्यान रखना है कि वो एनसीटीई यानी national counselling for teacher education के द्वारा मान्यता प्राप्त हो। तो कैसी लगी आपको ये जानकारी? टीचिंग रिलेटेड अपडेट्स के लिए आप Teaching by Rojgar with Ankit को सब्सक्राइब कर सकते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।